नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। मैं आज आपके सम्मुख उपस्थित हुई हूँ मकर राशि का जून 2019 का राशिफल लेकर। इस वीडियो में हम विचार करेंगे कि जून 2019 में मकर राशि के जातकों के लिए गोचर कैसा है, कौन सा ग्रह उन्हें शुभ फल देगा, कौन सा ग्रह उनके लिए अशुभ है। सर्वप्रथम मैं आपको स्पष्ट कर दूँ, ये केवल एक साधारण गोचर फल है जो आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। आपकी जन्म कुंडली के अनुसार इस गोचर का क्या फल होगा, इसको जानने के लिए आपकी कुंडली का अध्ययन किया जाना जरूरी है, जिसमें चल रही दशा या अंतर्दशा के अनुसार ही आपको फल मिलेगा। अगर आप मुझसे कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी डेट ऑफ बर्थ, टाइम और प्लेस दे सकते हैं और अपना क्वेश्चन लिख सकते हैं। मैं आपको आपके प्रश्न का जवाब दूंगी। हो सके तो एक बार में एक ही प्रश्न पूछें जिससे मैं सभी के प्रश्न का जवाब दे सकूं। ये मेरी जो सेवा है ये निःशुल्क है, इसके लिए आपसे कोई चार्जेस नहीं लिया जाएगा। पर हो सकता है कि मुझे आपको जवाब देने में थोड़ी देरी हो, क्योंकि मुझे सभी के प्रश्नों का जवाब देने होते हैं, पर आप निश्चित रहिए मैं आपके प्रश्न का जवाब दूंगी। आप कृपया स्पष्ट रूप से अपनी डेट ऑफ बर्थ, टाइम और प्लेस लिखिए, क्योंकि कई दर्शक जो हैं कुछ चीज़ें छोड़ देते हैं जिसके कारण मुझे दोबारा कमेंट करना पड़ता है। आइए दर्शकों, इसके साथ ही हम स्टार्ट करते हैं मकर राशि का जून 2019 का राशिफल, जो आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। आपके सामने ये है मकर राशि की कुंडली। 10 नंबर की राशि में चंद्रमा बैठा है तो इसे मकर राशि कहते हैं, जिसका स्वामी होता है शनि। अगर आपकी कुंडली में 10 नंबर की राशि में चंद्रमा बैठा है तो आपकी मकर राशि है। सबसे पहले हम देखें कि मकर राशि के लिए ग्रह गोचर क्या बना हुआ है। सबसे पहले जब माह का स्टार्टिंग होगा तो शुक्र जो है वो मेष राशि में चल रहे होंगे, जो आगे चल के शुक्र जो है 2 या 3 तारीख को वृषभ राशि में हो जाएंगे और शुक्र की युति जो है सूर्य के साथ हो जाएगी। पंचम भाव में सूर्य व शुक्र की वृषभ राशि में युति होगी। और आपके छठे भाव में बुध, मंगल व सूर्य चल रहे हैं, बुध, मंगल व राहु चल रहे हैं, जिसके संग आगे चलकर 15 जून के बाद सूर्य भी युति कर लेंगे। और 20-22 जून के बाद बुध व मंगल आगे चल के कर्क राशि में आपके सप्तम भाव में आ जाएंगे। एकादश भाव में गुरु चल रहे हैं वृश्चिक राशि के, जो कि इस समय गोचर में वक्री हैं। और द्वादश भाव में आपके लग्ने शनि चल रहे हैं कि जिनकी केतु के साथ युति है, वो भी आपके लिए वक्री हैं इस समय। अगर हम बात करें कि एक निगाह में देखें कि मकर राशि वालों को जून के महीने में क्या है, तो जून के महीने में हम दो हिस्सों में बांट सकते हैं आपके महीने को, कि 15 के जून के बाद का जो समय आपके लिए ज़्यादा पॉजिटिव है, क्योंकि 15 जून से पहले है कि जो सूर्य, जो मेन ग्रह होता है, जो आप चाहे सरकार में हो, चाहे नौकरी करते हो, कैसे भी काम करते हो, जो सफलता दिलाने में आपका सूर्य क्या आत्मा का कारक है। आपके अंदर कितनी पॉजिटिविटी रहेगी ये निर्धारित करेगा कि आपकी कुंडली में आत्मा का कारक ग्रह गोचर में कहाँ चल रहा है। तो आत्मा का कारक ग्रह भी आपके पंचम में चल रहा है, जो आपके दशम से अष्टम है। वो गोचर में जब 15 जून के बाद आपके छठे भाव में आ जाएगा तो सूर्य एक ऐसा ग्रह है जो 3, 6, 10 या 11 का बहुत अच्छा फल देता है। तो सूर्य के यहाँ पे आने पे आपकी पॉजिटिव बन, बन जाएगी, सूर्य बुध आदित्य योग बन जाएगा, आपका, आपका जो है भाग्य बुध के संग सूर्य की युति हो जाएगी।
आपके मन में प्रश्न आएगा कि भाग्य सूर्य के संग बुध की युति हो जाएगी, पर सूर्य तो हमारा अष्टमेश है। मैं आपको क्लियर कर दूं कि सूर्य और चंद्रमा को कभी अष्टमेश होने का दोष नहीं लगता, इसलिए सूर्य आपका अष्टम भाव का स्वामी होने के बाद भी आपको देने, लाभ फल देने में बिल्कुल सक्षम है। ये तो है आपके लिए काम की स्थिति। आप व्यापार करते हो, नौकरी करते हो, 15 जून के बाद का समय आपके लिए ज़्यादा बेटर है। आप विदेश यात्रा में जा सकते हैं। आपका कहीं विदेश में जॉब ढूंढ रहे हैं तो उसके लिए संभावना अच्छी है। जहाँ तक हम आपके धन की बात करें तो धन के लिए समय काफ़ी पॉजिटिव नजर आ रहा है कि क्योंकि गुरु तो आपके यहाँ पे चल ही रहे थे और शनि भी आपके वक्री हो गए, तो वो शनि और गुरु दोनों आपके लाभ भाव का इफेक्ट दे रहे हैं, जो आपके लिए समय पॉजिटिव है। और ये शनि तो जो है धनेश होकर आपके लाभ भाव में इफेक्ट देंगे, जो बहुत पॉजिटिव पोजीशन है। शुक्र अपने पंचम भाव में इफेक्ट दे रहे हैं, अपनी स्वराशि के हैं, जो धन के लिए बड़ी उत्तम स्थिति है। धन के लिए मकर राशि वालों का कोई काम नहीं रुकेगा। आपका कोई धन आने की संभावना थी तो वो धन भी आ सकता है, क्योंकि पंचम भाव में वृषभ राशि के शुक्र चल रहे हैं, तो मैं प्रेम संबंधों के लिए समय बड़ा उत्तम मानती हूँ। साथ ही विद्यार्थी वर्ग के लिए पंचम भाव में गुरु की दृष्टि है, तो जो विद्यार्थी वर्ग, क्योंकि जो स्टूडेंट हैं, बच्चे हैं स्कूल के, जो कॉलेज वगैरह के, उनकी तो कोई छुट्टी है। मई में उनके पास पेपर खत्म होने के बाद वो बिल्कुल फ्री हो जाएंगे। पर जो कंपटीशन वगैरह की तैयारी कर रहे हैं, बड़े बड़े कंपटीशन दे रहे हैं, उनके लिए ज़रूरत है कि वो अपना ध्यान पढ़ाई में लगाएं, तो उनके लिए पॉजिटिविटी है। अगर आपकी मकर राशि है तो गुरु की दृष्टि आपके पंचम भाव में है और आपका पंचमे स्वराशि का बैठ गया है, तो आपका धन बैठने में लगेगा, तो ये आपके लिए पॉजिटिविटी है। और साथ ही देखिए, क्योंकि गुरु व शनि दोनों वक्री हो गए हैं, तो आपके लिए विवाह का समय भी निकल के आया है। अगर आपकी कुंडली में विवाह की संभावनाएं चल रही हैं तो आपकी विवाह की बात जो है समय बैठ सकती है। पर मैं आपसे एक बात कहूं कि ये समय जो है, चाहे धन की पोजीशन अच्छी हो या 15 जून के बाद सूर्य का गोचर अच्छा हो, पर मैं आपसे कहूंगी कि यह समय व्यापार में निवेश करने का नहीं है। दो रीजन है इसके, क्योंकि गुरु व शनि जैसे दोनों बड़े ग्रह वक्री चल रहे हैं। साथ ही ब्रह्मांड में मिथुन राशि में मंगल व राहु की युति बनी हुई है, जिसका पूर्ण दृष्टि संबंध शनि व केतु से है। यहाँ तो मंगल राहु बैठे हैं मिथुन राशि में, और यहाँ शनि और केतु एक दूसरे से, शनि और केतु के साथ मंगल और राहु का सप्तम भाव में एक दूसरे का जो संबंध है, समसप्तक योग जो बनाया है, ये बिल्कुल उचित नहीं है। ये आपको काम में अचानक ही कोई बहुत बड़ी बाधा खड़ी कर सकता है। हो सकता है आप सोच के कोई डिसीजन लें पर वो डिसीजन गलत हो जाए और आपको हानि उठानी पड़े। इसलिए जब तक 20-22 जून तक मंगल जो है राहु को नहीं छोड़ते और मंगल आपके यहाँ पे नहीं आते, तब तक मैं आपसे यही कहूंगी कि आप अपना बिजनेस में कोई बड़ा जोखिम उठाने का रिस्क ना लें। इसके साथ ही हम आपको ये बात कहना चाहूंगी कि अगर आपकी कुंडली में बुध, सूर्य व गुरु की दशा या अंतर्दशा चल रही हो तो वो आप सावधानी बरतें, क्योंकि वो आपके छठे, आठवें, बारहवें भाव के स्वामी हैं, तो थोड़ी सावधानी बरतें और उसके अकॉर्डिंग देखना पड़ेगा कि आपकी कुंडली में इस गोचर का क्या फल होने वाला है। पर ओवरऑल अगर मैं कहूँ तो नई योजनाओं को आरंभ करने का समय नहीं है, क्योंकि धीरे धीरे करके जब जून का माह खत्म होने लगेगा तो मंगल की राहु से युति हट जाएगी और आपको थोड़ी राहत मिलेगी और भाग्य का साथ आपको 20 जून के बाद मिलने लगेगा, क्योंकि भाग्येश बुध जो भी आपके छठे में गए हुए थे वो आपके केंद्र में आ जाएंगे। तो ये तो है मकर राशि वालों के लिए गोचर। इसके साथ ही मकर राशि वालों को थोड़ी सावधानी रखनी है अपनी हेल्थ को लेकर, क्योंकि उनका लग्नेश जो है वो अष्टम में चल रहा है, द्वादश में चल रहा है और शनि के साथ युति है और साथ ही दो या तीन ग्रह जब उसको देख रहे हैं तो आपका हेल्थ के संबंध में कोई ना कोई प्रॉब्लम आने की संभावना है। साथ ही छठे भाव में बुध, मंगल, राहु, सूर्य जैसे इतने सारे ग्रहों का जवाब बड़ा इस बात का संकेत दे रहा है कि आप शत्रुओं से सावधान हो जाइए। अगर आपके कोई कोर्ट केस वगैरह चल रहे हैं तो उसमें सावधानी रखिए, हो सके तो जून माह में कोई तिथि ना लीजिए। अब मैं आपको बताती हूँ कि मकर राशि वालों के लिए जून के महीने में तिथियां कौन सी अच्छी निकल के आई हैं जब वो अपना कोई नया काम कर सकते हैं, कोई महत्वपूर्ण काम कर सकते हैं। इन तिथियों का निर्धारण मैंने किया है जब चंद्रमा आपका मकर में होगा, मीन में होगा, मिथुन में होगा, कर्क में होगा, तुला में होगा, वृश्चिक में होगा, तब आपका चंद्रमा पॉजिटिव होगा। चंद्रमा हमारा मन का कारक है। अगर हमारा चंद्रमा पॉजिटिव होता है तो हमारी सोच पॉजिटिव होती है और हम काम को करने के बारे में पहले से ही सोच लेते हैं कि चाहे कितनी बाधा आए पर हम इस काम को कर ही लेंगे। ये काम के लिए बड़ा पॉजिटिव एटीट्यूड है और इसको अगर आप ध्यान में रखते हैं तो काम होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। अब मैं मकर राशि वाले जातकों के लिए जून के महीने में गोचर बता रही हूँ जो उनके लिए शुभ तिथियां हैं। चार व पाँच जून, छः व सात जून, आठ व तेरह जून, चौदह व पंद्रह जून, सोलह व सत्रह जून, बीस व इक्कीस जून, चौबीस व पच्चीस जून व छब्बीस जून आपके लिए शुभ तिथियां हैं। अगर हम इन तिथियों में कोई नया काम करेंगे, किसी से मुलाकात करेंगे, कहीं यात्रा का विचार करेंगे तो उसमें सफलता मिलने की संभावना बढ़ जाएगी। इसके अलावा मैं आपको वो कुछ तिथियां बताती हूँ जो आपके लिए अशुभ रहेंगी। आपको इन तिथियों का ध्यान रखना है। इस दिन कोई महत्वपूर्ण काम नहीं करना, कहीं यात्रा करने का प्रयास ना करना, अपने हेल्थ का ध्यान रखें और वाहन जो है सावधानी से चलाएं। ये तिथियां वो हैं जब चंद्रमा आपका मेष में होगा, सिंह में होगा या धनु में होगा, यानी चंद्रमा आपका चौथा, आठवां, बारहवां होगा। ज्योतिष शास्त्र में कहा जाता है कि अगर चंद्रमा चौथा, आठवां, बारहवां हो तो हो सके उस दिन कोई यात्रा ना करें, कोई महत्वपूर्ण निर्णय ना लें। ये अशुभ तिथियां हैं, आप नोट करिए। एक व आठ जून, नौ व दस जून, सत्रह व अठारह जून, सत्ताईस व अट्ठाईस जून, ये अशुभ तिथियां हैं। इनका ध्यान रखिए। किसी महत्वपूर्ण कार्य का इस दिन प्लान ना करिए और हो सके तो अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखिए और वाहन को जो है सावधानी से चलाइए। इसके साथ ही दर्शकों, मैं ओवरऑल अगर मैं कहूँ तो मकर राशि वालों के लिए धन के लिए स्थिति बहुत अच्छी है, काम के लिए बहुत अच्छी अच्छी है, क्योंकि अगर भी ब्रह्मांड में शनि केतु के सामने मंगलवार राहु की युति चल रही है तो यह समय थोड़ा संभल कर चलने का है, थोड़ी सावधानी से काम करने का समय है। अगर आप थोड़ी सावधानी से काम करेंगे तो यह समय भी गुजर जाएगा और मंगल राहु की युति जब हट जाएगी तो ग्रहों की पोजीशन काफ़ी अच्छी पॉजिटिव हो जाएगी आपके लिए।
इसके साथ ही दर्शकों, मैं अगर आपसे दोबारा बता रही हूँ कि अगर आप मुझसे कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपनी डेट ऑफ बर्थ, टाइम और प्लेस लिखकर अपना प्रश्न पूछ सकते हैं। कृपया एक बार में एक ही प्रश्न पूछें। इसके साथ ही दर्शकों, अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आपसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।